हेलो दोस्तों, मैं नीलिमा स्वागत करती हूँ मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज के वीडियो का टॉपिक है current affairs September 2022 with very important and unique facts. इस वीडियो में मैंने टोटल 25 क्वेश्चंस कवर करने की कोशिश की है और अगर इसका pdf आपको चाहिए तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक मेंशन किया हुआ है, उस पर आप क्लिक करके जो है वो pdf डाउनलोड कर सकते हैं। उस pdf में टोटल 50 क्वेश्चंस रहेंगे, ठीक है। एक्स्ट्रा आपको और भी क्वेश्चन मिलेंगे तो, और सभी में यूनिक फैक्ट्स के साथ है, तो आप वो जो pdf है वो डाउनलोड कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है उस पर जाके। और अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए कि वीडियो आपको कैसे लगा, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि मेरे आने वाले हर इंटरेस्टिंग जीके रिलेटेड वीडियोज़ की नोटिफिकेशंस आपको मिल जाएगी। तो बढ़ते हैं हमारे क्वेश्चंस पे। तो क्वेश्चन नंबर वन है, which film has been selected as India's official entry to the ninety fifth Academy Awards? ठीक है, नाइन्टी फिफ्थ अकेडमी पुरस्कारों में भारत की आधिकारिक प्रविष्टि के रूप में किस फिल्म को चुना गया है? तो वो है चेलो शो। ये है चेलो शो, जो कि एक गुजराती मूवी है और इसे डायरेक्ट किया है पान नेलिन ने। क्वेश्चन नंबर टू है, what is the name of world's first clone wild Arctic wolf? दुनिया के पहले क्लोन जंगली आर्कटिक भेड़िए का नाम क्या है? तो वो है Maya. Maya is the correct answer, जो कि एक आर्कटिक वुल्फ है। बीजिंग स्थित जीन फार्म द्वारा दुनिया में पहली बार एक जंगली आर्कटिक भेड़िए का सफलतापूर्वक क्लोन बनाया गया है। आर्कटिक भेड़िए की क्लोनिंग, जिसे सफ़ेद भेड़िया या ध्रुवीय भेड़िया भी कहा जाता है, जो कनाडा की महारानी एलिजाबेथ द्वीप समूह के उच्च आर्कटिक टुंड्रा का एक मूल निवासी है। माया की सरोगेट माँ जो है वो एक बीगल है। बीगल जो है एक डॉग ब्रीड है, ठीक है। तो याद रखिएगा इस, इस वुल्फ की जो माँ है that is a beagle dog, ठीक है, याद रखिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, who won the US Open women single 2022? US Open महिला एकल 2022 किसने जीता है? तो वो जीता है इगा स्वियाटेक ने, जो कि पोलैंड की है। और मेन सिंगल किसने जीता है? वो है कार्लोस अल्कराज ने, जो कि स्पेन के हैं, ये आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। और उन्होंने किसको डिफीट किया है? कैस्पर रूट को। और ईगा स्वियाटेक ने किसको डिफीट किया है? ओनस जेब्योर को, ठीक है। तो ये भी पूछा जा सकता है कि उन्होंने किसको हराया, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कुछ और इम्पोर्टेंट फैक्ट्स देख लेते हैं। अल्कराज अब तक का सबसे कम उम्र का 19 इयर्स एंड 4 मंथ्स वो पहला किशोर पुरुष है जो कि एकल विश्व नंबर एक बन गया है, तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। राजीव राम जो है उन्होंने यूएस ओपन मेंस डबल जीता हुआ है। तो ऐसा भी पूछा जा सकता है कि Rajeev Ram is associated with which sport, तो tennis is the correct answer. ठीक है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इंडियाज फर्स्ट स्वच्छ सुजल प्रदेश, ठीक है, ये थोड़ा टाइपो एरर हो गया है, यह है स्वच्छ सुजल प्रदेश is which state और यूनियन टेरिटरी। भारत का पहला जो है वो स्वच्छ सुजल प्रदेश कौन सा राज्य या केंद्र शासित प्रदेश है? तो वो है अंडमान निकोबार। ठीक है, ये टाइपो एरर है, तो स्वच्छ सुजल प्रदेश है। Who became the first Indian woman wrestler to win two medals at the World Championships? विश्व चैंपियनशिप में दो पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान कौन बनी है? तो वो है विने, विनेश फोगट। ठीक है, ये है विनेश फोगट। और ये जो वेन्यू जो था वर्ल्ड चैंपियनशिप रेसलिंग का वो था बेलग्रेड सर्बिया। ठीक है, सर्बिया में बेलग्रेड में था ये। और बजरंग पुनिया जो है वो became the first Indian to win four medals at the world champion. तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये हमेशा याद रखिएगा, इसका वेन्यू भी याद रखिएगा, कई बार पूछा जा सकता है। Who is the recipient of the Dada Saheb Phalke award 2022? ठीक है, 2022। तो दादा साहेब फाल्के पुरस्कार 2022 के प्राप्तकर्ता कौन है? तो वो है आशा पारेख जी। ठीक है, याद रखिएगा इनका जो जन्म सेकेंड अक्टूबर 1942, याद रखिएगा सेकेंड अक्टूबर 1942, क्योंकि ये जो है ये जब KBC रहता है, KBC के जो ऑडिशन के पहले जो आईवीआर कॉल्स होते हैं तो उसमें भी इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। इन्होंने डेब्यू किया था 1952 में एज अ चाइल्ड आर्टिस्ट। ठीक है, माँ मूवी थी और एक आसमान थी जिसमें उन्होंने child artist as a child artist काम किया था 1952 में। और एज अ लीड एक्टर दिल देके देखो, ठीक है, याद रखिएगा दिल देके देखो 1959 में रिलीज़ हुई थी, दिल देके देखो, debut as a lead actress. तो ये सब आप याद रखिएगा। आशा पारेख अपनी नृत्य अकादमी कार भवन, ठीक है, कारा भवन और सांता क्रूज मुंबई में आशा पारेख अस्पताल पर ध्यान केंद्रित करती है, जिसका नाम उनके कई मानवीय योगदानों के कारण उनके सम्मान में रखा गया है। उनकी जो ऑटोबायोग्राफी है आशा पारेख जी की, उसका नाम है द हिट गर्ल. याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ऑटोबायोग्राफी ऑफ आशा पारेख। ये देखिए, the hit girl. Question number six, who has been elected as Hockey India's president 2022? Hockey India के 2022 के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, दिलीप तिर्की। ठीक है, याद रखिएगा, ये पूछा जा सकता है। Where did the funeral of Queen Elizabeth two took place? महारानी एलिजाबेथ टू का अंतिम संस्कार कहाँ हुआ था? तो वो था, वो कहाँ हुआ था? वेस्टमिनिस्टर एबे। याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है।
Question number seven, where did the funeral of Queen Elizabeth two took place? महारानी एलिजाबेथ का आ, अंतिम संस्कार कहाँ हुआ? तो वो वेस्टमिंस्टर एबे, याद रखिएगा, ठीक है। और she laid to rest at the Windsor Castle, ठीक है, याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये HIGHLEVEL के लिए पूछा जा सकता है, किस आर्च बिशप ने महारानी एलिजाबेथ टू को ताज पहनाया था? तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये थे जेफरी फ्रांसिस फिशर, ठीक है, याद रखिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इन्होंने एलिजाबेथ टू को जो है वो ताज पहनाया था, जेफरी फ्रांसिस फिशर। तो याद रखिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, HIGHLEVEL के लिए पूछा जा सकता है। Question number eight, the cheetahs from Namibia has been released in which national park? तो I think ये सभी को पता है, नामीबिया के चीतों को भारत के किस राष्ट्रीय उद्यान में छोड़ा गया है? तो वो है कूनो नेशनल पार्क, जो कि मध्य प्रदेश में है। नामीबिया से मध्य प्रदेश के कूनो राष्ट्रीय उद्यान में चीतों में से एक का नाम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आशा रखा हुआ है, ठीक है। तो नरेंद्र मोदी द्वारा जो दिया गया नाम है एक को, जो वो है आशा। तो इनके जो नाम है आशा, सिया, ओबान, सिबली, सियासी, ठीक है, सवाना, साशा और फ्रेडी। तो ये नाम याद रखिएगा, ये किसके हैं? ये है चीतों के नाम हैं। तो साइंटिफिक नेम ऑफ चीता जो है उसका नाम आप याद रखिएगा एसिनोनिक्स जुबाटस जुबाटस, ठीक है, इसका साइंटिफिक नाम है, चीते का नाम है ये। Question number nine, who won the Durand Cup 2022? Durand Cup 2022 किसने जीता है? तो वो है बेंगलुरु एफसी, और किसको हराया है? मुंबई सिटी एफसी को। टूर्नामेंट टूर्नामेंट का नाम इसके संस्थापक सर हेनरी मॉर्टिमर ड्यूरेंट के नाम पे रखा गया है, जो कि 1884 से 1894 तक भारत के विदेश सचिव रह चुके हैं। तो याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सिंस 1888 से ये जो कप है वो शुरू हुआ है। मोस्ट सक्सेसफुल टीम जो रही है वो थी मोहन बगान और ईस्ट बंगाल, जिन्होंने सोलह सोलह बार जीता हुआ है। कुछ फैक्ट्स देख लेते हैं। ये देखिए, ये कप्स है, तीन कप होते हैं। एक तो प्रेसिडेंट कप रहता है जो कि लेफ्ट में है, ठीक है, बीच में ड्यूरैंड कप है और राइट में जो है that is the Shimla trophy right, ठीक है, याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये बिग पिक्चर में भी पूछा जा सकता है। तो ड्यूरेंट कप जो है उसका जो निक नेम है उसको मास्टरपीस भी कहते हैं। The original tournament trophy which became a rolling trophy since 1965, ठीक है। सेकेंड जो है वो शिमला ट्रॉफी है, nickname the artistry, donated by the residents of Shimla in 1904 to show their passion and support for the tournament. The trophy began to be awarded in the rolling since 1965. The President's Cup है, निकनेम द प्राइड, ठीक है, इनका सबका निकनेम है, आप याद रखिएगा। Durand Cup nickname as the masterpiece, तो ऐसे भी कहा जा सकता है, ऐसे भी पूछा सकता है कि मास्टरपीस जो है वो किस स्पोर्ट्स से रिलेटेड है या किस, आ, ट्रॉफी से रिलेटेड है, तो वो है ड्यूरेंट कप, ठीक है, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। आर्टिस्ट्री याद रखिएगा, शिमला ट्रॉफी और the pride that is the President's Cup. A rolling trophy that replaced the Viceroy's Trophy post independence by the President of India Doctor Rajendra Prasad. तो ये बहुत ही HIGHLEVEL क्वेश्चंस में पूछा जा सकता है, चाहो तो आप जो है इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 10 है, the Indian author who had been awarded as Hermann Kesten Prize by the PEN Center in the Germany's Darmstadt. किस भारतीय लेखक को जर्मनी के डार्मस्टेड में पेन सेंटर द्वारा हरमन केस्टन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो वो है मीना कंसामी, ठीक है, मीना कंसामी, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। इनके द्वारा लिखित जो बुक्स है वो है द जिप्सी गॉडेस 2014 में, and when I hit you और a portrait of the writers as a young wife. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आप अच्छे से ध्यान में रखिए, सब HIGHLEVEL क्वेश्चंस में पूछे जा सकते हैं। Question number 11, the Indian scientist, industrialist and chairperson of the Piramal Enterprise who has been conferred as the, uh, Knight of the Legion of Honour by the French government. किस भारतीय वैज्ञानिक, उद्योगपति और पिरामल एंटरप्राइज के अध्यक्ष को फ्रांस सरकार द्वारा जो है वो Knight of the Legion of Honour से सम्मानित किया गया है? तो वो है स्वाति पिरामल, ठीक है, याद रखिएगा, ये बहुत इम्पॉर्टेंट है। ये ईशा अंबानी की जो है वो, आ, मदर इन लॉ है, तो याद रखिएगा। Question number 12, the chess player from Bengaluru who has become the 76 grandmaster from India. Bengaluru के शतरंज खिलाड़ी जो भारत के 76वें ग्रैंड मास्टर बन गए हैं, तो वो है प्रणव आनंद, ठीक है। ये फोटोज़ भी आप अच्छे से ध्यान से देखिए, ये आइडेंटिफिकेशन के लिए बोला जा सकता है, ठीक है।
चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, the city in Uttar Pradesh which has been nominated as the first ever SCO tourism and cultural capital for 2022 and 2023 and the 22nd meeting at the 22nd meeting of Shanghai Cooperation Organization uh, Council of Heads of States in Samarkand, Uzbekistan. Uttar Pradesh का शहर जिसे समरकंद उज़्बेकिस्तान में शंघाई सहयोग संगठन के राष्ट्र अध्यक्षों की 22वीं बैठक में 2022-23 के लिए पहली बार जो है एससीओ पर्यटन और सांस्कृतिक राजधानी के रूप में नामित किया गया है, तो वो कौन सा शहर है? वाराणसी है। याद रखिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस टाइप के क्वेश्चन केबीसी में जरूर पूछते हैं और हो सकता है ये थोड़े HIGHLEVEL क्वेश्चंस के रूप में पूछे। Question number 14, the river over which the India's longest rubber dam Gayaji dam was inaugurated by Bihar chief minister Shri Nitish Kumar. Bihar के मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार ने किस नदी पर भारत के सबसे लंबे रबर बांध गयाजी बांध का उद्घाटन किया है उद्घाटन किया है? तो वो है फाल्गु रिवर। ठीक है, याद रखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये हाल ही की अभी बातें हैं तो ये डेफिनेटली ये पूछे जा सकते हैं। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी HIGHLEVEL क्वेश्चंस के लिए पूछा जा सकता है। The former chief justice of India with the shortest tenure as the Chief Justice of India for 17 days who passed away on 8 September 2022. Bharat के पूर्व मुख्य न्यायाधीश जिनका 17 दिनों के लिए चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के रूप में सबसे कम कार्यकाल था, जिनका भी हाल ही में निधन हुआ है, तो वो है कमल नारायण सिंह। ठीक है, याद रखिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी HIGHLEVEL क्वेश्चंस के लिए पूछा जा सकता है, भले ये current affairs है पर ये HIGHLEVEL क्वेश्चंस के लिए पूछा जा सकता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। The new centrally sponsored scheme for upgradation and development of more than 14,500 school across the country launched by the central government is named. केंद्र सरकार द्वारा शुरू की गई देश भर में 14,500 से अधिक स्कूलों के विकास के लिए केंद्र प्रायोजित नई योजना का नाम क्या है? तो वो है पीएम श्री। याद रखिएगा पीएम श्री, और इसका जो फुल फॉर्म है वो भी याद रखिएगा। इसका जो फुल फॉर्म है वो है प्रधानमंत्री स्कूल्स फॉर राइजिंग इंडिया। ठीक है, याद रखिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एनलार्ज करके भी मैं बताती हूँ। ठीक है, तो ये पीएम श्री का जो फुल फॉर्म है ये पूछा जा सकता है, प्रधानमंत्री स्कूल्स फॉर राइजिंग इंडिया। ठीक है, याद रखिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Prime Minister of UK Mary Elizabeth Truss is of which political party? UK की प्रधानमंत्री मैरी मैरी एलिजाबेथ ट्रस किस राजनीतिक दल की है? तो वो है कंजर्वेटिव पार्टी। ये याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। सबको यूके की प्राइम मिनिस्टर अभी बदली वो तो पता होता है, लेकिन वो किस पार्टी की है शायद वो ना पता हो, और ऐसे टाइप की जो क्वेश्चंस है वो आ सकते हैं, तो ये ध्यान में रखिएगा। Question number 18, The former president of the United States who has been awarded the Emmy Award for his narration in the Netflix documentary Our Great National Parks. संयुक्त राज्य अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति जिन्हें नेटफ्लिक्स वृत्तचित्र आर ग्रेट नेशनल पार्क्स में उनके कथन के लिए एमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, तो वो कौन है? बराक ओबामा। ठीक है, याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये सारे HIGHLEVEL के लिए आ सकते हैं। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Vigyan Pragati which receive the national Rajbhasha Kirti award is a science magazine by which institution? राष्ट्रीय राजभाषा कीर्ति पुरस्कार प्राप्त करने वाली विज्ञान प्रगति के संस्थान की विज्ञान पत्रिका है, तो वो है council of scientific and industrial research. ठीक है, सी एस आई आर, ये याद रखिएगा, council of scientific and industrial research. ये ट्रिपल टेस्ट के लिए भी पूछा जा सकता है, इसका फुल फॉर्म की सी एस आई आर में आर स्टैंड्स फॉर what या आई स्टैंड्स फॉर what, तो सी स्टैंड्स फॉर what. तो ऐसे टाइप के क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये अच्छे से ध्यान में रखिए कि विज्ञान प्रगति जो है वो किसकी मैगजीन है, council of scientific and industrial research की। Question number 20, which country gifted the white horse name Tejas to Indian defence minister Rajnath Singh? किस देश ने भारतीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह को सफ़ेद घोड़े का नाम तेजस उपहार में दिया है? ठीक है, एक घोड़े का नाम जो है वो तेजस रखा हुआ है। इसके पहले नरेंद्र मोदी जी को भी एक घोड़ा जो है वो गिफ्ट में मिला था मंगोलिया से ही, उसका नाम था Kanthak and it was named after Lord Buddha's mount. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये सारे HIGHLEVEL के लिए है, ये HIGHLEVEL क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which state has topped the implementation of Amrit Sarovar programme? Amrit Sarovar कार्यक्रम में किस राज्य ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? तो वो है उत्तर प्रदेश, याद रखिएगा यूपी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वी, ठीक है, क्वी याद रखिएगा, kiwi which was seen in the news is a variety of which fruit? Kiwi जो खबरों में रहा है किस फल का एक किस्म है, तो वो है पाइनएप्पल, याद रखिएगा क्वी। ठीक है, ये देखिए Mauritius, M D two, क्वीव, ठीक है, क्वी, और ये अमरूथा। तो याद रखिएगा ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है, पाइनएप्पल के ही। Question number 23, in which tournament Roger Federer had played his final match with Rafael Nadal? Roger Federer ने किस टूर्नामेंट में राफेल नडाल के साथ अपना अंतिम मैच खेला है? तो वो है लेवर कप, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी HigHLEVEL क्वेश्चंस में पूछे जा सकते हैं, ठीक है। ये देखिए और इलाज करके बताती हूँ। Question number 24, Donetsk, Luhansk, Kherson and Zaporizhzhia are part of which country now? एक बार फिर से अच्छे से पढ़िए, ध्यान से सुनिए। Donetsk, Luhansk, Kherson and Zaporizhzhia अब किस देश का हिस्सा है? तो वो है रशिया का, ठीक है। Areas of Russian military control in Ukraine, अब वो रशिया का हिस्सा हो गए हैं। ये देखिए, पहले वो यूक्रेन में थे। तो ये बहुत ही क्वेश्चन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर 25, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। Who is the current attorney general of India 2022? Bharat के वर्तमान अटॉर्नी जनरल कौन है? तो वो है आर वेंकटरमनी। ये देखिए फोटो भी देख लीजिए। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए और बने रहिए मेरे साथ और भी जीके रिलेटेड वीडियोस के लिए। इसका pdf चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में मेंशन है लिंक, आप वहां पर क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं।